नमस्कार किसान भाइयों, आपका अपना ही चैनल Village Kisan में आप सभी का स्वागत है। इस video में आप देखेंगे sem ki kheti की संपूर्ण जानकारी कि किस प्रकार से लगाया जाता है, बीज के रिक्वायरमेंट कितना होता है और कौन-कौन सी variety को लगा करके आप अधिक उपज ले सकते हैं। मैं दस ऐसे variety लेकर के आया हूं जिसको आप लगा करके अधिक से अधिक उपज ले सकते हैं। प्रति हेक्टेयर आप कितना उपज ले सकते हैं और किस प्रकार से इसका खेती करना पड़ता है, खेतों को कैसे तैयार करना पड़ता है और कब जो होता है कि इसको खेती करना होता है, उसकी सारी जानकारियाँ आपको इस video में मिलेगी। channel पर pahli bar Aaye Hain To channel ko subscribe करके और video को like कर दे। तो चलिए किसान भाइयों, video स्टार्ट करते हैं। किसान भाइयों, भारत में कई सब्जियों की खेती की जाती है जिसमें सेम की खेती का एक अलग स्थान है। वैसे मौजूदा समय में सेम की खेती विभिन्न राज्यों में जैसे उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तमिलनाडु में बड़े स्तरों पर किया जाता है। सेम की फसल के लिए बुआई का जो समय होता है किसान भाइयों, वो जुलाई से लेकर के अगस्त महीने में आप इसका जो बीज होता है वो लगा सकते हैं। और समतल ज़मीन में उठे हुए जो मेड़ होते हैं उसके ऊपर करना होता है। जैसे कि आपके खेतों में जो ज़मीन होता है समतल होता है उसको मेड़ बना ले, पाँच फीट की दूरी पर जो होता है मेड़ कुछ इस प्रकार से बना दे और मेड़ के ऊपर जो होता है दो फीट के अंतराल पर बीज का इसका टोभाई यानी बिजाई जो होता है वो कर ले। और किसान भाइयों, बिजाई जब आप करते हैं तो उसमें सावधानियां एक बरतनी पड़ती है, जो कि बीज को उपचारित करना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो उपचारित जो होता है बीज को कर ले किसी कवकनाशी से या साफ प्रोडक्ट जो आता है उसे आप इसको उपचारित कर सकते हैं। और किसान भाइयों, बीज का जो इसका रिक्वायरमेंट होता है प्रति हेक्टेयर वो बीस से लेकर के पच्चीस किलो प्रति हेक्टेयर होगी। और इसका पीएच लेवल की बात करें तो पाँच पॉइंट थ्री से लेकर के छह पॉइंट ज़ीरो तक आप इसका खेती जो होते हैं जिस ज़मीन में पीएच लेवल इतना होता है उसमें आप कर सकते हैं। अब बात करते हैं किसान भाइयों की इसका जो खेती होती है वो ठंड जलवायु में सफलतापूर्वक की जा सकती है। ध्यान रहे कि पाला अधिक न पड़ता हो, इसके पौधे को पाले से बहुत नुकसान होता है। अब बात करते हैं किसान भाइयों, सेम की खेती के लिए उपयुक्त भूमि का जो चयनित होता है वो कैसे कर सकते हैं। इस फसल के लिए दोमट चिकनी मिट्टी, रेतीली मिट्टी जो होता है उपयुक्त माना गया है, मगर ध्यान रहे कि भूमि उच्च जल निकास वाली होनी चाहिए। साथ ही भूमि क्षारीय व अम्लीय वाली मिट्टी जो होता है वो नहीं होना चाहिए। अब बात करते हैं किसान भाइयों सेम के उन्नत किस्में के बारे में कि कौन-कौन से वैरायटियां हैं जिनको आप लगा करके अधिक से अधिक उपज ले सकते हैं और प्रति हेक्टेयर कितना उपज आती है वो भी बताऊंगा। तो जो मैं बताने जा रहा हूं उन सभी वैरायटियों को लगा करके आप खेती कर सकते हैं, या चाहे तो उसमें से जो variety आपको पसंद होगी उस variety को खेती करके आप ज़्यादा से ज़्यादा उपज ले सकते हैं। सेम की फलियाँ लंबी, चपटी, टेढ़ी, हरे और पीले रंग की होती है। किसान भाइयों, सेम की अच्छी उपज के लिए पूसा अर्ली Kashi Haritma, Kashi Khushhal, B R same three, B R same ग्यारह, Pusa same two, Pusa same three, Jowar same तिरपन, ज्वार सेम उनासी, Kalyan type, Rajni H D one, H D eight और प्रोलोपिक। यदि इस किस्मों की, की बुआई करते हैं तो आप अधिक से अधिक उपज ले सकते हैं। इस सभी वैरायटियों का जो उत्पादन होती है प्रति हेक्टेयर वो 150 क्विंटल से लेकर 200 क्विंटल तक आती है। ये डिपेंड करता है कि आप कैसी देखभाल में आप अपनी खेती किए हैं, उस हिसाब से जो होता है कि 150 से और 200 क्विंटल के जो होता है कि बीच में आपको उत्पादन मिलेगी। और बात करते हैं किसान भाइयों, इसका जो पानी देने का जो समय होता है उस समय ये देखें कि अगर आप जुलाई और अगस्त तक खेती इसका करते हैं तो कितने दिनों पर बारिश होती है, उस हिसाब से इसमें जो होता है कि पानी का सिंचाई का ज़रूरत पड़ती है। अब बात करते हैं किसान भाइयों, फफूंदनाशक और कीटनाशक के लिए कौन-कौन से जो दवा होता है आप उपयोग कर सकते हैं। तो फफूंदनाशक इसमें जो होता है फफूंद तो ज़्यादा नहीं पकड़ता है, लेकिन कीट जो होता है जिसे लाही या माहू रोग बोलते हैं वो पकड़ लेता है। वो छोटे-छोटे भूरे रंग का जो कीट होता है वो या सफ़ेद रंग का होता है वो पकड़ लेता है, या वाइट फ्लाई जो होता है वो पकड़ लेता है। तो उसके लिए जो होता है कि आप इमिडाक्लोप्रिड या क्लोरपायरीफॉस ले सकते हैं। अगर आप क्लोरपायरीफॉस ले रहे हैं तो दो लीटर पानी में एक एम एल की दर से इस प्रकार से आप दे सकते हैं। अगर इमिडाक्लोप्रिड ले रहे हैं तो पाँच लीटर पानी में तीन एम एल डाल करके और इसके दर के हिसाब से आप अपने जो sem ki kheti होता है उसके ऊपर पंद्रह दिन के अंतराल पर अगर स्प्रे करते रहेंगे तो ये रोग जो होगा वो नहीं लगेगा। अगर लग चुका है तो देखें कि कितने दिनों तक जो होता है कि वो रहता है, तो उसके एक हफ्ते के अंतराल पर करके आपको स्प्रे करना होगा। और किसान भाइयों, सेम का जो खेती होता है सितंबर से अक्टूबर में भी किया जाता है, तो आप उस महीने में भी कर सकते हैं। बहुत से किसान भाई जो ऐसे होते हैं सितंबर और अक्टूबर में भी इसका खेती करते हैं, और बहुत से ऐसे किसान भाई जो होते हैं वो जुलाई से लेकर अगस्त तक करते हैं। अगर जुलाई से अगस्त तक करते हैं तो इसके लिए स्ट्रक्चर जो होता है, जो मचान विधि होता है, ज़मीन से ऊपर उठा करके इसको रखना पड़ता है ताकि नीचे का जो भूमि हो वो जो मिट्टी हो वो उस पर अगर बारिश होता है तो पानी न जम पाए, वो खाली रहे और उसके ऊपर जो होता है सेम जो होता है इस प्रकार से देख रहे हैं ये ऐसे लग करके आएंगे तो आपको सही से हार्वेस्टिंग करने में वो फ़ायदा होगी। तो आप इस प्रकार से सेम के खेती जो होते हैं कि आप कर सकते हैं। तो ये video आपको कैसी लगी वो पूरी डिटेल्स जो मैं दिया हूँ वो कैसा लगा वो कमेंट करके आप मुझे ज़रूर बताएं। नेक्स्ट video में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।